Hello friends, welcome back to my channel art factory PD. Friends, आज जो मैं आपको बताने वाली हूँ वो एक एक्सपेरिमेंट है। जस्ट मैंने करके देखा था, हम आगे ट्राई करेंगे इसको बहुत अच्छे तरीके से। तो इस बात में मत जाना कि मैडम ठीक से हुआ या नहीं हुआ, लेकिन जो रिजल्ट है वो वाकई जो मैंने सोचा था उससे बेटर है। तो आप लोगों को मैं दिखाना चाहती हूँ मेरा ये एक्सपेरिमेंट। पूरी वीडियो को ध्यान से देखिएगा और ना समझ में आए तो मुझसे पूछ लीजिएगा। ये जो चीज़ है ये आपके लिए बहुत कन्वीनियंट हो जाएगी जब आप इसको इस तरीके से करेंगे। तो चलिए ज़्यादा बातें नहीं करते, आज की एक्सपेरिमेंटल वीडियो को हम देख ही लेते हैं कि इसमें क्या है खास। और जो वीडियो है उसको लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस भी कर लीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा और कमेंट भी कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं आज की वीडियो में कौन सा एक्सपेरिमेंट आपका इंतजार कर रहा है।
सो फ्रेंड्स, इसे आप बिल्कुल ऐसे समझिए कि मैं एक्सपेरिमेंट करके देख रही हूँ। तो ये है मिल्की बाइंडर। जी हाँ, rakan fabrics से मैंने मंगाया था। मैंने पहले भी बताया था कि काफ़ी मटेरियल मैंने अभी मंगाया है और उन्हीं में से है ये मिल्की बाइंडर। मिल्की बाइंडर को हम लेंगे, किस किस तरह से लेंगे, किस किस क्वांटिटी में लेंगे, मैंने सिर्फ एक्सपेरिमेंट करके देखा था, मैं आपको फिर से बता रही हूँ। तो देखिए, एक स्पून ये लिया है मैंने और हम इसमें जो है बहुत अच्छे से मिक्स करना है। जो प्रोसेस है पूरा ध्यान से देखिएगा, सीखिएगा, समझिएगा, तभी आप अच्छे से हर बात को ना समझ पाएंगे और बहुत अच्छे से कर पाएंगे। डूज एंड डोंट्स हैं जितने भी, वो मैं यहाँ आपको बताऊंगी और आगे हम इस पर और भी जो है प्रैक्टिस करेंगे और भी वीडियोस बनाएंगे, क्योंकि जो एक ही मेथड को अगर हम अप्लाई करते हैं ना तो वो थोड़ा सा हमारे लिए जो है चेंज हो जाता है, यानी कि एक चीज़ बोरिंग हो जाती है। तो अगर थोड़ा सा चेंज मिलता है ना तो बहुत अच्छा लगता है। तो सेकंड चीज़ हम क्या ऐड करेंगे इसमें, हम इसमें ऐड करेंगे puff binder. जी हाँ फ्रेंड्स, puff binder यूज़ करेंगे। पहले के टाइम में पफ मीडियम आता था और वो भी यही काम करता था। और ये एम्बॉस पेंटिंग्स जो है ना अक्सर हम लोग करते थे सीनरीज बनाने के लिए। तो अच्छे से देखिए, मैंने स्पून में था वो ऑलमोस्ट यहाँ पर झाड़ लिया है बिल्कुल अच्छे से। किसी भी प्लास्टिक शीट पर ले लीजिएगा। और मैं आपको puff binder की पहचान बताऊं, ये क्रीमी कलर में होता है, यानी कि बिल्कुल वाइट नहीं होगा। और जितना आप जैसे ये हल्का मैला यानी कि ऑफ वाइट शेड में है ना, तो जितना ये ऑफ वाइट शेड में होगा ना ये बेस्ट होगा और बहुत अच्छे से वर्क करेगा। तो इसकी यही पहचान है कि जो puff binder है वो ऑफ वाइट शेड में जितना होगा ना वो उतना ही अच्छा है, क्योंकि ये मैंने एक्सपीरियंस किया है, मैंने यूज़ किया है तब। तो उसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे, जितना भी हमारा स्पून में है वो सब इस तरह से निकल जाएगा। और बहुत अच्छे से इसको मिक्स करने वाले हैं। और उसके बाद जो है इसमें यूज़ करूँगी मैं पीएस बाइंडर। ये पीएस बाइंडर मैंने मंगाया है jaspreet Kaur जी से। मैं इनके कांटेक्ट डिटेल्स ना आपको आज की वीडियो में दूंगी डिस्क्रिप्शन में, तो देखिएगा। तो मैंने इस अंदाजे से लिया है कि ये हाफ स्पून है, यानी कि मैंने एक स्पून लिया था हमारा मिल्की बाइंडर और हाफ स्पून लिया मैंने puff binder और हाफ ही स्पून लिया मैंने पीएस बाइंडर। तो ये जो है इसको मिक्स बहुत अच्छे से करना है, कहीं से भी ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी भी पोर्शन में रह जाए तो वो आपको फिर आगे जो है परेशानी दे, क्योंकि पीएस बाइंडर से इसकी पकड़ बहुत अच्छी होगी। वैसे तो अगर क्रीमी बाइंडर है, puff binder, तो I think निकलना नहीं चाहिए। ये भी हम एक्सपेरिमेंट करेंगे कि क्या मतलब जो जैसे आ, है वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी, चलिए आज नहीं बताती। तो ये देखिए, इसके बाद मैं पिगमेंट कलर्स ले रही हूँ। पिंक कलर पिगमेंट का मैं यूज़ कर रही हूँ। नॉर्मल कलर्स भी आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मेरे पास ये थे तो मैंने ऐड किया। और मैं कुछ जो है इसमें दो पार्ट्स में इसको डिवाइड किया है, आप देख रहे हैं। तो जैसे मैं पूरा पिगमेंट ना एक बार में मिक्स नहीं कर रही हूँ, क्योंकि मुझे दो शेड चाहिए यहाँ पर काम करने के लिए। दो shades in the sense light dark चाहिए, तो फिर मैं जो बाकी का बाइंडर है, हमारा जो बाकी का पिगमेंट है, उसमें मैं बाद में ऐड करूंगी। तो मेरा एक्सपेरिमेंट यही था कि हर कोई जो है हमारा कर रहा है इससे जो स्टेंसिल से वर्क कर रहा है, लेकिन ब्रश का हम ज़्यादा यूज़ करते हैं और कन्वीनियंट भी रहता है और स्टेंसिल्स कॉस्टली भी आते हैं, और इसी वजह से जो है मैं ब्रश से अप्लाई कर रही हूँ। जस्ट एक एक्सपीरियंस है, मैंने कोई फिनिशिंग के साथ नहीं किया, जस्ट मैं इसको लगा के देख रही थी, करके देख रही थी कि क्या ये अब स्टेंसिल जो है मोटी शीट पर आजकल आते हैं और वो स्टेंसिल से बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में जो है ये लगा लगता है और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में लगने की वजह से जो है इसका शेड है वो थोड़ा सा और थिक हो जाता है, यानी कि जो बाइंडर का जो लुक है वो थोड़ा थिक हो जाता है। तो मैं इसे एक लिमिटेड सी क्वांटिटी में लगा रही हूँ और आ, मतलब जो उसको जैसे हम कलर फिल करते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से करने की मैं इसमें कोशिश कर रही हूँ। तो मैं ये देख रही हूँ क्योंकि हर जो पत्ती है मेरी, हर पेटल है, उसमें मैंने अलग अलग क्वांटिटी में लिया है कि कहीं ज़्यादा और कहीं कम। तो मैं ये देखना चाह रही थी कि जो ये फूलेगा, यानी कि जो हमारा आफ्टर आयरन के बाद जो ये पफ इसका होगा वो इक्वल होगा या कम ज़्यादा होगा या कैसे क्या होगा, मतलब ये चीज़ की मेरे को क्यूरियोसिटी थी, तो मैंने इसको करके देखा। क्योंकि जब तक आप करेंगे नहीं तब तक आप सीखेंगे नहीं, और करेंगे तभी आपको पता चलेगा कि कहाँ क्या कमी है।
और ये करने के बाद जो है आ, मैंने फिर ग्रीन कलर भी बनाया, डीप ग्रीन कलर डालकर, जो एक पार्ट मैंने बाइंडर का अलग किया था ना मिक्स का हमारे पेस्ट का उसमें, तो वो करने के बाद जो है उसको फिर हमने जो मैंने इसको काफ़ी देर ड्राई किया है, धूप में रखा था ताकि मैं जो वीडियो बनाऊं तो थोड़ा जल्दी बन जाए, नहीं तो आप रात भर छोड़ दीजिए। अब थोड़ा सा जैसे ठंडा मौसम है तो रात भर छोड़ दीजिए, वो ड्राई हो जाएगा तो अपने आप ही नेक्स्ट डे आपका जो है उसको आयरन करने के लिए वो रेडी होगा। तो देखिए डीप ग्रीन कलर है इसमें इसमें ऐड किया था मैंने, बट ये हल्का जो है फिरोजी आया है क्योंकि जो कलर की क्वांटिटी है मैंने ज़्यादा नहीं ली थी, क्योंकि ये जस्ट एक एक्सपेरिमेंट था, कोई शेडिंग नहीं थी, बट हाँ ये भी अच्छा लग रहा था लाइट लाइट पेस्टल शेड्स के साथ। तो इस तरह से जो है अगर हम इसको फिनिशिंग के साथ काम करेंगे तो आई थिंक ये ऐसे भी हो सकता है। तो देखेंगे अभी वीडियो के लास्ट में कि क्या रिजल्ट रहता है, क्या डिफरेंस आता है स्टेंसिल वर्क से और क्या डिफरेंस आता है ब्रश वर्क से। तो अब आ, कुछ लोग कहेंगे कि ये चीज़ें तो जो है पहले हम सीख चुके हैं, इसमें कुछ ऐसा अलग नहीं है, लेकिन फ्रेंड्स अलग है। एक ही लीक पर हम चलेंगे तो हमें जो है अलग अलग चीज़ें करने का पता नहीं चलेगा, अलग अलग काम हम नहीं कर पाएंगे और अलग अलग चीज़ें जब तक हम नहीं करेंगे तब तक हम कैसे सीख पाएंगे हर चीज़ को। हमें तो हर चीज़ सीखनी है, हर चीज़ की प्रैक्टिस करनी है, तो बस वही चीज़ें हैं जिसको मैं जो है डिफ्रेंशिएट करना चाहती हूँ, करने की कोशिश कर रही हूँ। तो इस तरह से देखिए हम जो है छोटा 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 सा इसमें काफ़ी आर्टिकल बनाया और फिर मैंने ना ऑफ कैमरा इसमें कुछ ट्राई और किया था। जो फ्लावर्स आप देख रहे हैं ना, ये मैंने बनाए थे पानी ऐड करके इसमें। तो पानी ऐड करने के बाद कितना फूलता है वो भी हम देखेंगे। बैक साइड से हम देखिए अब आयरन कर रहे हैं इसको, प्रेस बिल्कुल गर्म है और अब आप खुद ही इसका जो विजिबलनेस है वो आप देख रहे हैं, बिल्कुल इवन है। ऐसा नहीं है कि जहां मैंने कम लगाया वहां वो फूला नहीं, या जहां मैंने ज़्यादा लगाया वहां वो ज़्यादा फूल गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। यानी कि अगर हम एक पतली लेयर ब्रश के साथ भी लगाएंगे तो भी हमारा काम बन जाएगा और स्टेंसिल्स के साथ मोटा मोटा लगाएंगे तो भी हमारा काम बन जाएगा। बस बात ये है कि आप कैसा लुक चाहते हैं, ये आपको सारा ना इसमें अभी पता चल जाएगा जब मैं इसको आपको दिखाऊंगी। तो अच्छे से हीट देनी है इसको, बहुत अच्छे से गर्म करना है। और पानी जहां मैंने लगाया था वहां भी फ्लफीनेस है, मानती हूँ थोड़ा सा कम है क्योंकि पानी जितना आप देंगे ना इसमें पानी मिक्स करेंगे तो वो कम फूलेगा, ये मुझे मालूम है। और जो बस मैं करके देख रही थी जस्ट ऐसे ही, ताकि आप लोगों को जो है विजिबल रिजल्ट दिखा सकूं। तो आप देख रहे हैं ना, ये जो है जहां मैंने कम लगाया वहां भी फूला है, जहां मैंने ज्यादा लगाया वहां भी फूला है, बल्कि जहां कम लगाया वो रिजल्ट ज्यादा अच्छा है, जहां ज्यादा लगाया उसके एवरेज में। आप बताइएगा कि आपको कैसा लगा और कौन सा विजिबल रिजल्ट आपको बहुत अच्छा लगा। तो ट्राई कीजिएगा, जस्ट थोड़ा सा आप कोशिश करेंगे, करके देखेंगे तो आपको भी अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। ट्राई, ट्राई हमें करते रहना चाहिए। तो जो हमारी Foil Painting की वीडियो है ना वो लेफ्ट साइड में है और Fabric Painting की पूरी प्ले।